हलो फ्रेंड्स मैं हूँ मेखा और मैं आपका अपने क्रींस बेबी ममा.com चैनल पे स्वागत करती हूँ तो चलिए फिर मैं आपको बताती हूँ कि आपको बाबु की मालिस करते समय कौन-कौन सी गलती नहीं करनी है ठीक है और आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचे कि अभी हम फ्री वैथे हैं तो हम बाबु को जो है डिश्रब करके उसकी मालिस करते हैं अगर आप उसकी नीन खराब करके उसकी मालिस करती हैं तो इससे क्या होगा वो बहुत जादा रोएगा और बिल्कुल भी कंफर्टेबल फील नहीं करेगा अदाही उसको बिल्कुल भी अच्छा लगेगा तो आपको बिल्कुल भी उसके साथ जबर्दसी नहीं करनी है जब भी आप मालिस करें तो आप उसकी बहुत जादा टाइट हातों से मालिस ना करें श्टार्डिंग में जब आप मालिस करें जब बाबू एक या दो दिन का होता है तो आप बिल्कुल हलके हलके हातों से मालिस करें और जब आप उसके सर में तेल लगाए तब भी आप ब बाबु के पैरों में 45 गार रही है तो उसंवे बाबु बहुत ज्यादा रो दो नहीं रहा चिला नहीं रहा मतलब आपको इस पीड ऐसी रखनी है कि आप Glück करुछे नहीं है कि ये है कि जब आहीं है कि बच्छों आप उसके साथ बिल्कुल ना करें, ऐसा ना करें कि उसका मन नहीं है, वो रो रहा है, वो चीख रहा है, आप उसकी मालिस करे जा रही है, तो आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करना है, और आपको जो चौधी गलती नहीं करनी है, वो यह है कि जब आपके बाबु का पेट भरा हो या उसने तुरंती कुछ खाया पिया हो तो आपको बिलकुल भी तुरंत मालिस नहीं करनी है और बाबू का पेड भरा है तो आपको लगवग उसके 1-1.5 घंटे बादी मालिस करें क्योंकि बच्चों को तुरंत खिलाने के बाद में उसकी मालिस नहीं की जाती है और आपको जो पांचमी गलती नहीं करनी है वो ये है कि चाहे सर्दी हो या फिर गर्मी हो आपको मालिस करने के तुरंद बाद नहीं नहलाना है आप उस सर्जियों में मालिस करने के लगवग एक घंटे बाद नहलाएं और गर्मियों में आप लगवग 15-20 मिनिट के बाद में आप बाबू को नहला दें तो भी इससे बाबू को जो है बहुत जादा नुकसान हो सकता है तो आपको इस बात का विशेश ध्यान रखना है कि आपको मालिस करने के तुरंट बात बिल्कुल नहीं नहलाना है और आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि आप जो है बाबू की मालिस के लिए अच्छा तेल ही यूज करें और मैं आपको एक बात यहाँ पर कहना चाओंगी अपने एक्सिरियंस के अकॉर्डिंग कि बाबू के लिए जो सबसे जादा अच्छा तेल रहता है चाहिए फिर वो गर्मियों में हो या पिर सर्गियों में हो सबसे अच्छा होता है वो होता है सरसो का तेल बस आपको इस ब बेबी हो तब भी आप उसकी आराम से सर्गियों में मालिस करें तो आप कभी भी कर सकती है क्योंकि सर्गियों में मौसम ठंडा रहता है और जब आप गर्मियों में अगर सर्गियों का तेल यूज करती है और तो आपको एक बार का ध्यान रखना है कि आप जब भी गर्मिय से बोड़ी बहुत ज़्यादा चिपशिपाने लगती है और बहुत ज़्यादा गर्मी भी लगती है तो अगर आप जो है सुबह सुबह बाबु की मालिस कर देंगी सर्तो के तेल से तो बाबु को बिलकुल भी अनकमफर्टेवल नहीं होगा तो उससे क्या होगा कि वो आराम से सो भी जाएगा मालिस करवाने के एक दो घंटे तक फिर आप आराम से उसको नहला दीजिए आपको इस बात का ध्यान रखना है और आप गर्मियों में जो है नारियल का तेल भी उच्छ कर सकती है गर्मियों में नारियल का तेल भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है बाबू के लिए और आपको जो छटमी गलती नहीं करनी है वो यह है कि आप जब भी बाबू की मालिस करें चाहिए वो नियूबॉर्ण बेबी हो या फिर थोड़ा सा बड़ा बेबी हो तो आपको यह चीज़ ध्यान रखनी है या फिर आपकी बेबी गर्ड हो या बॉय हो आप जब भी मालिस करती है तो जो सरसों का तेल होता है तो उसके private part में एक या दो को ब्हुत करते हैं तो आपको मालिस करते समय तेल से वह भीत साफ करना है जो कानके पीछे बाबु के गंदगी हो जाती है तो आपको मालिस करते यह समय काल के पीछ भी जरूर ध्यान रखना है और कालों में एक से जरूर तेल डालना है और दो ज़ादा ना डालने वच्छों कि आपको यह काम डेली करने हैं और मालिस करते आपको एक बात और ध्यान रखनी हैं कि जो नियूमॉण बेभी होते हैं तो उनके आपने देखा करनी है ठीक है गर आप गंदगी नहीं साफ करती है तो इसे बाबु के जो है मतलब बच्चों के जब गंदगी जमी रहती है तो इसे बाबु के ड्रैड पढ़ने लगता है तो आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है और ये काम आपको डेली करनी है और आपको एक बात औ लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है और एक चीज में यहां पर क्लियर कर दूं कि जो बेबी बॉय की जो प्राइबेट पार्ट होता है वो स्टार्डिंग में बहुत थोड़ा सा ही खुलता है तो आपको आपको इसको स्टार्डिंग से बहुत जादा खोलने की जरूर खोलने लगता है लेकिन हाँ आपको स्टार्डिंग से उसको खोलते रहना है अगर आप उसको नहीं खोलती है तो आने वाले टाइम पे उसका प्राइबेट पार्स जो खोलने में बहुत जादा प्राइब्लम्स होंगी तो आपको यह चीज जरूर ध्यान रखनी है और जादा आपका बेबी और हेल्दी और स्वस्त रहेगा और अगर यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हैल्पुल रहा हो तो प्लीज इसको लाइक करें सेयर करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मैं कोई भी नए वीडियो डाल